लोगसवा चरण का आज पांचवा चरण खत्म हो गया लेकिन चुनावी रण में 51 सीटों का बिग बॉस कौन होगा और पांचवे चरण की होट सीटों पर कौन मारेगा बाजी इस पर सब की निगाहिटी की हुई हैं उत्तरपरदेश, मध्यपरदेश और राजिस्थान के लावा पश्चिम बंगाल, बिहार, जारखंड और जम्मु कश्मीर में आम लोगों के साथ वी आईपी वोटर ने लोगतंतर के पर्व में हिस्सा लिया और अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया पांचवे चरण में यूपी की 14 लोगसवा सीटों में से 7 सीटें बेहत हौट सीट हैं जिन में से लखनव सीट की लड़ाई बेहत खास है लखनव सीट से केंद्रे ग्रहे मंतरी राजना सिंग बीजेपी के टिकट पर एक बार फिर अपनी किस्मत आजमा रहे हैं जिनका सीधा मुकाबला S.P.B.S.P. गडबंदन प्रत्याशी और कॉंग्रिस नेता शत्रुगन सीना की पत्नी पूनम सिनह से है जबकि कॉंग्रिस के टिकट पर आचारे प्रमोत कृष्टनम चुनावी मैदान में है राजना सिंग आज अपने परिवार के साथ विपुल खंट तीन स्थित स्कॉलर होम में बने बूत पर पहुँचे और वोट डाला तो वहीं बीजेपी नेता सुधान शुतिरवेदी ने भी लखनों में अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया बिएस्प अधेक्ष मायावती ने भी लखनों में मतदान किया मतदान के बाद मायावती ने गडबंदन की जीत का भरोसा जताया तो वही एस्प उमीदवार पुनम सिन्हा ने भी लखनों में वोट डाला और कहा कि उनके उपर मायावती का अशिरवाद है और गडबंदन की जीत पकी है मुझे अशिरवाद मिल रहा है भेन जी का मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और मैं उनका धन्यवाद कहती हूँ कि उन्होंने मुझे आशिरवाद दिया लोगतंत्र के महापर्व में यूपी चुनावायों की ब्रैंडम मेजडर और भोजपुरी गाय का मालनी अवस्थी ने भी बढ़ चड़ कर हिस्ता लिया मालनी अवस्थी ने लखनों में अपने परिवार के साथ वोट डाला और गाय के अंदाज में वोट अपील करती नजर आई यह दिखाता है कि कई न कई महानगरों में भी अब जो जो नहीं हमारे देश के प्रदेश की जो रासधानिया है वहाँ पर भी अब लोग कहते थे न बड़ा उदासीन रहता है मतदाता ग्रामीन वोटरों में एक उत्साह दिखता है ही चाहते हो